नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं। आंगनबाड़ी सेविकाओं का राजभवन के सामने प्रदर्शन। Jharkhand आंगनबाड़ी वर्कर्स यूनियन के तत्वाधान में आंगनबाड़ी सेविकाओं ने अपनी मांगों को लेकर आज बुधवार को राजभवन के समक्ष एक दिवसीय प्रदर्शन किया। Jharkhand प्रदेश कार्यकारिणी के अध्यक्ष बाल मुकुंद सिन्हा ने कहा है कि अगर सरकार हमारी मांगे पूरा नहीं करती है तो वो दिल्ली के जंतर मंतर पर विरोध प्रदर्शन करेंगे। बता दें, बाल मुकुंद सिन्हा ने बताया है कि 11 से 12 सितंबर को जंतर मंतर पर राज्य भर की आंगनबाड़ी सेविकाएं प्रदर्शन करेंगी। प्रदेश संयोजक रामचंद्र पासवान ने कहा है कि सभी आंगनबाड़ी केंद्रों में बच्चों को खाना पका कर नहीं खिलाया जा रहा। इतनी महंगाई में भी सरकार तय मानक के हिसाब से सामान खरीदने के पैसे दे रही है। ऐसे में चावल, दाल, सब्जी और लकड़ी खरीदना मुश्किल हो रहा है। उन्हें पैकेट बंद खाना परोसा जा रहा है। सरकार बताए कि इतनी महंगाई में बच्चों को कैसे खाना पकाकर खिलाया जाए। मौके पर शीला तिर्की, मीना तिर्की मौजूद रहीं। रक्षाबंधन पर Jharkhand सरकार कोल्हान की पचास हजार बेटियों को देगी 20 करोड़ रुपए। Jharkhand सरकार पूर्वी सिंहभूम जिले के करीब बीस हजार सात सौ इकहत्तर बेटियां समेत कोल्हान की पचास हजार बेटियों को रक्षाबंधन का तोहफा देगी। इस बार रक्षाबंधन 30 अगस्त को है। सरकार इससे पहले 14 अगस्त को ही इनके खाते में डीबीटी के माध्यम से 20 करोड़ रुपए से अधिक राशि डाल देगी। बता दें, पूर्वी सिंहभूम की बेटियों की राशि लगभग 9.86 करोड़ होगी। इसकी तैयारी पूरी कर ली गई है। सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना के तहत आठवीं से बारहवीं कक्षा तक की छात्राओं को छह किस्त में यह राशि दी जाएगी। सरकार ने राज्य भर में सामाजिक, आर्थिक और जातीय जनगणना 2021 के अंतर्गत शामिल 27 लाख परिवारों और 10 लाख अंत्योदय कार्ड धारक परिवारों की बालिकाओं को लाभान्वित करने का लक्ष्य रखा है। यानी Jharkhand के सैंतीस लाख परिवारों की बेटियों को योजना का लाभ मिलेगा। चाईबासा में नक्सलियों के साथ मुठभेड़ में डिप्टी कमांडेंट को लगी गोली। चाईबासा में एक बार नक्सलियों के साथ मुठभेड़ हुई है। इनकाउंटर में डिप्टी कमांडेंट को गोली लगी है, जिससे वे घायल हैं। इलाज के लिए एयरलिफ्ट कर Ranchi लाया गया है। बता दें, डिप्टी कमांडेंट दीपक कुमार तिवारी के केहुनी के पास गोली लगी है। डॉक्टरों के अनुसार उनकी स्थिति खतरे से बिल्कुल भी बाहर है। चाईबासा पुलिस के द्वारा रांची पुलिस को डिप्टी कमांडेंट के घायल होने की सूचना पहले ही दे दी गई थी, जिसके बाद खेलगांव स्थित ग्राउंड में रांची पुलिस के अफसर एम्बुलेंस के साथ पहले से ही तैनात खड़े थे। जैसे ही हेलीकॉप्टर ने खेलगांव ग्राउंड पर लैंड किया, तुरंत डिप्टी कमांडेंट को एम्बुलेंस के माध्यम से अस्पताल में भर्ती करवा दिया गया। डॉक्टरों के अनुसार डिप्टी कमांडेंट की स्थिति खतरे से बाहर है।
बाबूलाल मरांडी के नेतृत्व में बनेगी Jharkhand बीजेपी की नई टीम। बाबूलाल मरांडी के नेतृत्व में Jharkhand बीजेपी नए रूप में दिखेगी। नवनियुक्त प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी को Jharkhand बीजेपी की कमान सौंपे जाने के बाद इसकी तैयारी शुरू हो गई है। 15 जुलाई को बाबूलाल मरांडी बतौर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण करेंगे। पदभार ग्रहण कार्यक्रम दिन के 11 बजे होगा। इसके लिए बीजेपी कार्यकर्ताओं और नेताओं को आमंत्रण दिया जा रहा है। संभावना है कि इस मौके पर बीजेपी के केंद्रीय नेता भी शामिल होंगे। पदभार ग्रहण के बाद बाबूलाल मरांडी अपनी टीम को गठित करने में जुट जाएंगे। नई टीम बनाने में कुछ वक्त जरूर लगेगा। समाज के सभी वर्गों और क्षेत्रीय समीकरण को ध्यान में रखकर बाबूलाल मरांडी के नेतृत्व में बीजेपी की नई टीम बनाने की तैयारी में है। Jharkhand में सहायक आचार्य की नियुक्ति परीक्षा में अब 180 अंकों की होगी परीक्षा। कैबिनेट ने प्रारंभिक विद्यालयों के लिए सहायक आचार्य नियुक्ति नियमावली 2023 के गठन को मंजूरी दे दी है। नियुक्ति नियमावली में कक्षा छह से आठ में शिक्षक नियुक्ति में तीन वैकल्पिक विषयों के लिए 200 अंकों की परीक्षा के प्रावधान में बदलाव करने की सहमति दी गई। यह परीक्षा अब 180 अंकों की होगी। बता दें, तीनों विषयों की परीक्षा अब साठ साठ अंकों की होगी। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने इस संबंध में शिक्षा विभाग से दिशा निर्देश मांगा था। कैबिनेट की स्वीकृति मिलने के साथ ही नियुक्ति की आगे की प्रक्रिया शुरू करने का रास्ता साफ हो गया है। कर्मचारी चयन आयोग को पूर्व में अधियाचना भेजी जा चुकी है। अब जल्द ही नियुक्ति के लिए आवेदन मांगे जाएंगे। कैबिनेट सचिव वंदना डाडेल ने बताया है कि मंगलवार को हुई कैबिनेट में कुल 35 प्रस्ताव पर सहमति बनी है। श्रावणी मेले में तैनात गुमला निवासी जवान की मौत। देवघर के श्रावणी मेले में तैनात गुमला के रहने वाले जवान जूलियस कुजूर की देर रात को मौत हो गई। जानकारी के मुताबिक जवान पंडाल से किसी काम के लिए बाहर निकले थे, इसी दौरान अचानक से गिर पड़े। मौके पर मौजूद पुलिसकर्मी आनन फानन में उन्हें सदर अस्पताल ले गए, जहां डॉक्टरों ने जवान को मृत घोषित कर दिया। बता दें कि जूलियस कुजूर गुमला जिले के रायडीह थाना क्षेत्र स्थित तुरायडीह के निवासी थे। वे श्रावणी मेला में प्रतिनियुक्त पर तैनात थे। जूलियस कुजूर को पदमा स्थित पीटीसी प्रशिक्षण केंद्र से श्रावणी मेले में ड्यूटी पर भेजा गया था। Ranchi के बापू वाटिका में कांग्रेस का मौन सत्याग्रह। राहुल गांधी को मानहानि मामले में गुजरात की निचली अदालत द्वारा दी गई सजा को उच्च न्यायालय द्वारा बहाल रखने के बाद से ही कांग्रेस नेता और कार्यकर्ता लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं। इसी क्रम में Ranchi के बापू वाटिका में कांग्रेस नेताओं ने मौन सत्याग्रह कर रहे हैं। कांग्रेस नेताओं का आरोप है कि भाजपा ने साजिश रचकर राहुल गांधी जी की आवाज़ को दबाने की कोशिश की है, जिसका वह विरोध कर रहे हैं। बता दें, मोराबादी स्थित बापू प्रतिमा के समक्ष प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर, कार्यकारी अध्यक्ष शहजाद अनवर बंधु तिर्की, गौ सेवा आयोग के अध्यक्ष राजीव रंजन प्रसाद, हिंदू धार्मिक न्यास बोर्ड के सदस्य राकेश सिन्हा, कृषि विपणन बोर्ड के अध्यक्ष रविंद्र सिन्हा मौजूद हैं।
Ranchi में धुरवा थाना में लगी आग। बुधवार को Ranchi के धुरवा थाना में अचानक आग लग गई। आग लगने की वजह से थाने में हड़कंप मच गया। इस आग की घटना में पुलिसकर्मियों का बैरक जलकर राख हो गया है। कड़ी मकसद के बाद दमकल कर्मियों ने पुलिस वालों के साथ मिलकर आग पर काबू पाया है। बुधवार को Ranchi के धुरवा थाने में उस समय अफरा तफरी मच गई जब पुलिस बैरक में अचानक आग की लपेट उठने लगी। इससे पहले कि पुलिस वाले कुछ समझ पाते, आग की लपेट पूरे बैरक में फैल गई। देखते ही देखते पुलिसकर्मियों के बिस्तर और फर्नीचर सहित दूसरे सामान भी जलकर राख हो गए। बैरक में रात्रि ड्यूटी से लौटकर आए कुछ पुलिसकर्मी आराम कर रहे थे। आग की तपिश लगते ही उन्होंने किसी तरह भागकर अपनी जान बचाई है। धुरवा थाना में पदस्थापित पुलिसकर्मियों ने बताया है कि इस आग से पूरा बैरक ही बर्बाद हो गया है। कल नावाडीह आ रहे हेमंत सोरेन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन 13 जुलाई को नावाडीह में आगमन को लेकर तैयारी जोर शोर से चल रही है। मंगलवार को विनोद बिहारी महतो ग्रामीण स्टेडियम नावाडीह में भव्य पंडाल व स्टेडियम निर्माण कार्य चल रहा है। Bokaro DPRO Rahul Kumar Bharti, Nawadih CO Ashok Kumar Sinha, BDO Sanjay Shandilya stadium का निरीक्षण किया। अधिकारियों ने बताया है कि यहाँ स्टेज का निर्माण छप्पन फीट लंबाई व 24 फीट चौड़ाई तथा पंडाल की लंबाई 110 फीट व चौड़ाई 40 फीट है। महिलाओं और पुरुषों के बैठने के लिए अलग से बैरिकेडिंग की जाएगी। इसके अलावा वीआईपी के लिए भी अलग से जगह बनाई जा रही है। बता दें कि नावाडीह में मॉडल डिग्री महाविद्यालय निर्माण को लेकर दिवंगत शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने काफ़ी प्रयास किए थे। उनके निधन के बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने उनके अधूरे सपने को पूरा करने की खातिर कैबिनेट में यह प्रस्ताव पारित किया, जिसका शिलान्यास 13 जुलाई को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन एवं मद्य निषेध विभाग के मंत्री बेबी देवी संयुक्त रूप से करेंगी। रिम्स के सीनियर डॉक्टर कर रहे मनमानी। रिम्स के सीनियर डॉक्टर समय पर ड्यूटी नहीं आते, इससे मरीजों को ओपीडी में जूनियर डॉक्टरों से ही परामर्श लेना पड़ता है। बता दें, ताज़ा मामला मंगलवार को सामने आया जब प्रभारी निदेशक डॉक्टर राजीव गुप्ता ओपीडी का औचक निरीक्षण करने सुबह नौ बजे निकले। रेडियोलॉजी में सिर्फ एक सीनियर डॉक्टर ही मिले, जबकि अन्य सीनियर डॉक्टर उपस्थित नहीं थे। वहीं न्यूरोलॉजी विभाग के ओपीडी में कोई भी डॉक्टर नहीं मिला। निरीक्षण के दौरान अन्य कई विभागों के ओपीडी में भी उपस्थिति कम मिली। निदेशक ने इसे गंभीरता से लेते हुए विभागाध्यक्षों के माध्यम से सभी अनुपस्थित डॉक्टरों से स्पष्टीकरण मांगा है। वहीं चेतावनी भी दी गई है कि अगर यही हाल रहा तो अगली बार नियम संगत कार्रवाई की जाएगी। जमशेदपुर के निजी स्कूल में विवाद के बाद बच्चों को टिफिन में नॉनवेज लाने पर रोक। पूर्वी सिंहभूम जिले के सरकारी और प्राइवेट स्कूलों में बच्चे अब टिफिन में नॉनवेज नहीं ले जा सकेंगे। टिफिन में नॉनवेज ले जाने पर बैन लगा दी गई है। मंगलवार को जिला शिक्षा अधीक्षक निशु कुमारी ने यह निर्देश दिया है। इससे संबंधित गाइडलाइन सभी सरकारी व प्राइवेट स्कूल प्रबंधकों को दो दिन में भेज दिया जाएगा। गौरतलब है कि पिछले दिनों शहर के एक प्राइवेट स्कूल के चौथी कक्षा की छात्रा ने टिफिन में अपनी सहेली के साथ नॉनवेज शेयर किया था। चूँकि उक्त छात्रा और उसके परिजन सावन में नॉनवेज नहीं खाते हैं तो उन्होंने स्कूल प्रबंधन से नॉनवेज खिलाने वाली बच्ची के खिलाफ कार्रवाई की मांग की थी और अपनी बच्ची का टीसी स्कूल से ले लिया था। बंदूक के दम पर नहीं होते चुनाव, बाबूलाल मरांडी। पश्चिम बंगाल पंचायत चुनाव में हुई हिंसा को लेकर Jharkhand बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की आलोचना की है। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि पूरा देश दीदी मॉडल देख रहा है। उन्होंने कहा कि बंगाल में चुनाव में काउंटिंग में भी बड़े पैमाने पर धांधली हुई है। उन्होंने कहा है कि बंदूक के दम पर चुनाव नहीं होते और सुरक्षा की पूरी जिम्मेदारी केंद्रीय अर्धसैनिक बलों को दी गई होती तो भारतीय जनता पार्टी की बंगाल इकाई ने टीएमसी को जमींदोज कर दिया होता। बाबूलाल मरांडी बंगाल सरकार पर हिंसा को संरक्षण देने का आरोप लगाया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.